तो आज मैं अपने के चैनल में बनाने चारी हूं धाबा स्टाइल सेम किसबजी बहुती इज़्दी बन कर तयार हो जाएगी तो धाबा स्टाइल सेम किसबजी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिए दो बड़े टमाटर, काली मिश और लॉंग, हरी मिश, दो बड़े पया कसूरी में थी, लाल मिर्च, हल्दी, नमा, गरम मसाल और धनिया पाउडर, सबसे पहले मैंने कडाई में तेल गरम कर लिया है, अब मैं इसमें जीरा डाल रही हूँ अब मैं इसमें लॉंग काली मिश भी एड़ कर दूँगी और हरी मिर्च भी साथ में ही एड़ कर लूँगी यह मैं ओनियन्स भी एड़ कर लूँगी इसमें सारे तक हुआ यहां और हमारे Armstrong को मिक्स करके जब तक लॉल नहीं हो जाते जब तक मैं ओनियन्स को पकने दूँगी यह में हमारे ओनियन्स भ्राउन हो चुके हैं अब मैं इसमें टमेटो ब्षेट कर लूँगी इसको उच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी और दो मिनीट बाद मैं इसमें सारे मसाले एट करूँगी ये मसाले डाल कर भी मैं इस अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी यहाँ पर मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ मसाले को मैं थोड़ी देर तक पकने दूँगी कि हमारा मसाला रेडी हो चुका है अब मैं इसमें थोड़ी सी कसूरी में ती डाल रही हूँ अब मैं यहाँ पर मलाई यूज़ कर रही हूँ इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है सेव के सब्जी में इसकी जगा आप धही का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास मलाई नहीं है तो पर मैं मलाई ही डालती हूँ, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट रायता है यह मैंने मिक्स कर लिए, अब मैं इसमें पानी एट कर रही है यहाँ मैंने दो बड़े गलास पानी लिए, आप अपने अकॉर्डिंग भी पानी ले सकते हैं अब मैं इसको करने दूँगी, यह हमारी सबजी रेडि हो चुकी है अब मैं इसमें सेउ डाल रही हूँ, और सेउ डालके भी मैं इसस अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी तो ये हमारी सेउं की सब्जी ट्रेडी हो चुकी है ये मैंने यापर गार्णिश भी कर लिया है अगर आपको हमारी सेउं की सब्जी अच्छी रगी है तो हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले लाइक शेयर भी जरूर करें थैंक्स पॉ वाचिंग